नमस्कार, मैं हूं गुंजन माहौर। दोस्तों, हिंदू धर्म में गाय और गाय के गोबर का बहुत महत्व है। गाय को माँ कहा जाता है और उनकी पूजा की जाती है। गाय के गोबर का उपयोग पूजा पाठ में किया जाता है। गाय के गोबर से उर्वरक का निर्माण भी होता है, जो हमारे खेतों में फसलों के उत्पादन में अधिक लाभकारी होता है। आपने गोबर से बायोगैस, अगरबत्ती बनाने के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन अब गोबर से गमला भी बन रहा है, जो कमाई का अच्छा साधन बनता जा रहा है। गोबर के गमलों में लगे फूल घरों की सुंदरता में चार चांद लगाने का काम कर रहे हैं। साथ ही अगर आप किसी को कुछ उपहार देने की सोच रहे हैं तो ये एक काफ़ी अच्छा विकल्प है और इसे कोई भी आम आदमी बड़े ही आसानी से बना के काफ़ी अच्छी कमाई कर सकता है, क्योंकि ये हर वर्ग के लोगों के द्वारा खरीदा जा सकता है। इसका मूल्य बाजार में 10 से 15 के बीच है, तो profit मार्जिन भी इन्वेस्टमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा आपको मिल जाएगा। गोबर से गमले बनाने के व्यवसाय को स्थापित करने के लिए छोटे स्तर पर कम से कम आपके पास 500 से 700 स्क्वायर फुट स्थान की आवश्यकता होती है। यह चयनित स्थान का आधे भाग में छत अथवा शेड का होना आवश्यक है। चलिए अब बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या raw materials लगते हैं। तो इसमें गोबर, साधारण मिट्टी, गेहूं का भूसा बारीक पिसा हुआ, प्राकृतिक गोंद, चूना, ग्वार गम की आवश्यकता होती है। वहीं अगर हम मशीनों की बात करें तो गोबर के गमले बनाने के लिए मशीनों की आवश्यकता होती है। खास कर कि आप अगर इसे लार्ज स्केल पर बनाने जा रहे हैं तो आपको मशीनों की आवश्यकता होगी। इसमें आपको मिक्सिंग मशीन चाहिए होगी, cow dung pot making machine चाहिए होगी। तो चलिए जानते हैं कि आप इसे किस प्रकार से बना सकते हैं। दोस्तों, गोबर उत्पादन निर्माण व्यवसाय के तहत गोबर से गमले बनाने में मात्र तीन ही चरण होते हैं, जो इस प्रकार हैं। सबसे पहले कच्चे माल को बारीक पीसकर तैयार किया जाता है। उसके बाद तैयार मिश्रण से वंचित उत्पादन बनाने के लिए संबंधित मशीन की मदद से उत्पादन का निर्माण किया जाता है। आकार में ढल जाने के बाद वंचित उत्पादन को सूखने के लिए खुले वातावरण में रख दिया जाता है। करीब तीन से पाँच दिनों बाद वंचित उत्पादन सूखकर ठोस व मजबूत हो जाता है, जिसे आप आराम से उपयोग में ला सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। यह छः महीने तक सही रहता है। वहीं जब पौधे को ज़मीन में लगाना हो तो आप गमले के साथ ही मिट्टी में उसका रोपण कर सकते हैं। इससे पौधा खराब भी नहीं होगा। साथ ही गोबर के गमले से पशुपालकों को एक अच्छा रोजगार मिल सकता है, क्योंकि कई सारी गौशाला ऐसी है जहाँ पर कई सारी गाय हैं जो दूध नहीं देती हैं। ऐसे में उन गौशालाओं को चलाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है।
तो अगर आप गोबर से यह व्यवसाय शुरू करेंगे तो उस गौशाला को चलाने में भी काफ़ी आसानी होगी और उन गौपालकों को भी किसी भी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस तरीके के व्यवसाय में आपको ज़्यादा नॉलेज की आवश्यकता नहीं होती, तो इसे कोई भी आम व्यक्ति कर सकता है। आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।